नमस्कार दोस्तों मैं भूपेश श्रीवस्तों माइड इप्रूडिजम चलिए में आप सबता स्वावित करता हूँ हमारी सास और हमारी सोच हमारी जिन्दिगी बदल सकती है यह दू चीजें मॉस्ट इंपोर्टेंट है हमारी लाइफ किसे निर्मित होती है हमारी सास से सास बदलो जीवन बदलो दू चीजों पर ध्यान देना सीख लो आपसे एक तो सोच पर और दूसरा सास पर यह जो हम सास लेते हो और छोड़ते हो 24 गड़े हम क्या करते हैं 24 गड़े सास लेते हैं सास छोड़ते हैं अगर हम इस पर ध्यान देना सीख चाहें अगर हम ऐसा भ्यास कर ले कि हम सास ले रहे हैं और सास छोड़ रहे हैं इसको उपर ध्यान देते रहें, सहस्ता से देना है, देखें, याद रखना, ध्यान देना है, कैसे देना है, सहस्ता से देना है, प्रेशर देकर नहीं देना है, जोर लगा कर नहीं देना, सहस्ता से देना है, सरल्ता से देना है, सहस्ता से सास आ रहे हैं, उस पर ध्यान देना सास जा रहे हैं उस पर ध्यान देना सास आ रहे हैं उस पर ध्यान देना सास जा रहे हैं उस पर ध्यान देना उरते बैठते चलते जाते सोते अविर्निस पैदा होने लगी और इसके सासा क्या करना है सोचने पर ध्यान देना है कि मैं क्या सोच रहा हूँ सबसे बड़ी मुश्किल है कि ना तो हमारा ध्यान सासों पर नहीं हमारा ध्यान सोचने पर आप यकीन मालूँ जिन्दगी में सारी मुश्किले सासों पर और सोच पर ध्यान न देने की वज़े से पैदा होती यह सबसे बड़ा रहस्य है मैं आपको बता रहा हूँ सारी रहस्यों को short करके minimize करके मैं बता रहा हूँ कि जिन्दगी की समस्थ समस्याएं सोच और स्वास पर ध्यान नहीं देने की वज़े से पैदा होती है अगर आप अपनी सोच और अपनी स्वास पर ध्यान दो तो जीवन से असंख बीमारियां असंख मुश्किले अपने अभी चड़बूल से समाप्तों कर बाग जाएं क्योंकि सोच बदली तो जीवन बदला एक आदमी है वो जिन्दगी पर अच्छा-च्छा सोचता है उसके जीवन में बहुत अच्छा-च्छा होता है एक आदमी वो बुरा-बुरा सोचता है एक आदमी वो 24 लिटे बीमारियों के बारे में सोचता रहता है वो अमेशा मीमार रहता है, एक आदमी वो फेलियोर्स के बारे में सोचता रहता है, एक आदमी वो गरीबी के बारे में सोचता रहता है, अब जैसा सोचोगे, अब हो वो वैसे ही बन जाओगे, इसके लिए किसी प्रमाणगी ज़रूर दे है, अगर आप दुखे हो, तो उसक पर द्याण देना शुरू कर दो अपनी सोच को सकारातम कर नंग से बदल लाओ पॉसिटिव अफर्मेशन उसमें शामिल कर दो कुछ पॉसिटिव सेंटेंस आप हमेशा दोहरा देरो मनी मन अपने मन से बना वो ऐसे पॉसिटिव सेंटेंस मैं हमेशा बहुत खुश रहता हूँ बिना किसी वज़े मैं हमेशा बहुत खुश रहता हूँ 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 मैं हमेशा बहुत खुश रह रहू है तो क्या होता है? नोकर सुन रहा है कि मालिक ने order दिया मैं हमेशा बहुत खुश रहता हूँ तो वो ऐसी act करने लगेगा और rate करने लगेगा और बोडी को बहुत ही स्वस्थ, बहुत ही प्रसंद और बहुत ही आनंद में ले जाएगा, शरीर को खुपसूरत बनाने लगेगा और वो ऐसी situation पैदा करेगा कि हम हमेशा बहुत खुश रहेंगे मैं हमेशा बहुत खुश रहता हूँ इस एक लगी को बोलने में क्या जाता है अब येकीन मानो, अब मानो या मत मानो positive affirmation, सकारत मक्सूच रहें अच्छे सोच जिन्दगी को बदलने की पूरी ताकत रखते है दो चीजों पर ध्यान देना एक तो स्वास पर ध्यान देना और दूसरा सोच पर ध्यान देना स्वास पर और सोच पर ध्यान देने से पूरा जीमन बड़ी सहता से बड़ी सहसता से जादुई तरीके से बदलने लगता है और वो भी बड़ी तेज रफतार से है अब करके जरूर देखना मेरे छोटे होटे वीडियोज अच्छे लगते हूं तो थमस्पका बैदाबाखर लाइक जरूर करना चैनल पर नए हो तो सबस्क्राइब कर लीजिए और कमेंट बॉक्स में कमेंट करना भी मत पूली जैसे जैसे मुझे समय मिलता है मैं जरूर जवाब देता हूं बहुत बहुत शुक्रियां बहुत बहुत ने जवाद